नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का जेएमबीडी जूम मीटिंग में। एक ऐसी मीटिंग, एक ऐसा सिस्टम जो आप सभी लोगों के सहयोग से लगातार एक बहुत अच्छे माहौल का निर्माण कर रहा है। इंसान ही सिस्टम बनाता है, लेकिन फिर सिस्टम इंसान को बनाता है। पिछली मीटिंग जो मेरी आप सभी लोगों के साथ हुई दोस्तों, छह महीने में करोड़पति बनने का रास्ता, एक लक्ष्य है आप सबके पास। छह महीने गुजरेगा, लेकिन ये छह महीने अगर सिस्टम से गुजर गया तो आज आप सब अपने पत्नी के पति हैं, लेकिन छह महीने के बाद आप करोड़पति होंगे। पूरा माहौल चेंज हो चुका होगा और नेटवर्क मार्केटिंग माहौल बनाने का ही बिजनेस है। आप माहौल बनाते जाइए, माहौल आपके बिजनेस को बनाता जाएगा, माहौल आपके बिजनेस को बढ़ाता जाएगा। और जो अभी चंद महीने पहले माननीय रमेश दत्ता जी कहते थे कि पूरे भारत में सेमिनारों का, मीटिंग का एक माहौल बनाया जाएगा, और जिसके फलस्वरूप एक पहली मीटिंग 24 तारीख को हुई थी, 24 जुलाई को, जिसके बाद एक बहुत बड़ा माहौल और सबके बिजनेस का व्यापार बदल रहा है, डबल हो रहा है। जिन जिन लोगों ने उस 24 जुलाई के सेमिनार में नए लोगों को, पुराने लोगों को लाके बिठाया था, लोगों पर इन्वेस्ट किया था, उन सबका व्यापार बढ़ रहा है, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो पंजाब हो, चाहे बंगाल हो, चाहे बिहार हो, चाहे यूपी हो, चाहे झारखंड हो, चाहे छत्तीसगढ़ हो, चाहे मध्य प्रदेश हो। आज ये हाल है उस एक सेमिनार का कोरोना के बाद कि जेएमबीडी बिजनेस साउथ अफ्रीका में शुरू होने जा रहा है। जेएमबीडी बिजनेस की तीन किटें ऑस्ट्रेलिया, पंद्रह हजार वाली तीन किट आनंद भाई ऑस्ट्रेलिया भेज रहे हैं। लंदन, ब्रिटेन जेएमबीडी प्रोडक्ट जा चुका है, अमेरिका जा चुका है। ये असर है उस एक सेमिनार का। दोस्तों, जब भी कहीं भी कोई भी बड़ा सेमिनार हो, नेटवर्क मार्केटिंग में आपको कुछ चीज़ें समझनी है। नेटवर्क मार्केटिंग बिना रूल के और बिना टूल्स के नहीं चल सकता। नेटवर्क मार्केटिंग में आपको अपने कुछ रूल बनाने पड़ेंगे और नेटवर्क मार्केटिंग में आपको टूल्स का उपयोग करना पड़ेगा। बहुत अच्छा टूल्स एक बड़ा सेमिनार होता है। ये एक हथियार है, ये एक टूल्स है। आप कोई भी बड़ा सेमिनार अगर हो रहा हो और आपकी वहाँ जाने की पहुँच हो या ना हो, आप पहुँचने का प्रयास करें। क्या चाँद पर लोगों के पहुँचने, पहुँच में है? लेकिन आपको पता होना चाहिए या जानकारी लीजिएगा, आप जिस धरती पर रह रहे हैं उस धरती पर आप <coughs> सॉरी, आप जिस धरती पर रह रहे हैं उस धरती पर आप ज़मीन नहीं खरीद पा रहे और लोग चाँद पर ज़मीन खरीद रहे हैं। आप सेमिनार को एक टूल्स मानिए, एक हथियार। कंपनी प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करती है, आप पीपुल में इन्वेस्ट कीजिए और प्रोडक्ट और पीपुल मिलकर ही आपका पे आउट बन जाता है। कंपनी के पास आज 600 प्रोडक्ट है। एक प्रोडक्ट से एक करोड़ रुपया कमाया जा सकता है अगर आपके पास पीपुल है तो, अगर आपके पास लोग हैं तो। और अगर आपके पास लोग नहीं हैं तो कंपनी के पास एक करोड़ प्रोडक्ट हो जाएँ, आपका पे आउट नहीं बढ़ने वाला। और लोगों का होना महत्वपूर्ण नहीं है, लोगों का सिस्टम से काम करना महत्वपूर्ण है। आपके पास मुर्दे लोग हैं या जिंदे लोग हैं, ये भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ज़िंदा तो कुछ लोग वो भी हैं जो कोमा में हैं और उनकी साँसें चल रही हैं। नेटवर्क मार्केटिंग में वो लोग ज़िंदा माने जाते हैं जो अपने सपनों के लिए संघर्ष कर रहे हैं, वो ज़िंदा हैं। सिर्फ़ वही लोग ज़िंदा हैं जो अपने सपनों के लिए दर्द सह रहे हैं, जो अपने सपनों के लिए हद पार कर रहे हैं, जो अपने सपनों के लिए कीमत चुका रहे हैं, जिनका एक ही लक्ष्य है उनके सपनों को पूरा करना। बाकी ज़िंदगी का उनका कोई लक्ष्य नहीं है।
और ऐसे लोगों का जन्म किसी ना किसी सेमिनार को देखकर हुआ है। ये नेटवर्क मार्केटिंग का इतिहास गवाह है इस बात का कि जितने भी बड़े लीडरों का जन्म हुआ है, वो किसी न किसी बड़े सेमिनार को देखकर हुआ है। जितने भी लोगों का हृदय परिवर्तन हुआ है, और आप सब जितने लोग आज इस मीटिंग में हैं, हम सब लोग, क्या जब हम सब लोगों ने नेटवर्क मार्केटिंग का पहली बार प्लान देखा था, आप लोग स्वयं में सोचिए, क्या आपने कभी ये सोचा था कि आप नेटवर्क मार्केटिंग में करियर बनाएँगे? लेकिन जब आपके अपलाइन ने झूठ बोलकर, सही बोलकर, प्रेशर में फ्री टिकट के नाम पे, खाने के नाम पे, घुमाने के नाम पे, मनाने के नाम पे, किसी भी तरीके से आपको ले जाकर किसी बड़े सेमिनार में बिठा दिया, जहाँ पर सैकड़ों हजार, सैकड़ों हजारों लोग थे, और वहाँ उस सेमिनार को देखकर आपका हृदय परिवर्तन हुआ। और आज हो सकता है आपकी वो अपलाइन नेटवर्क मार्केटिंग में ना हो, हो सकता है आपकी बहुत सारे डाउनलाइनें आज नेटवर्क मार्केटिंग में ना हो, लेकिन फिर भी आज आप नेटवर्क मार्केटिंग में हैं और संघर्ष कर रहे हैं अपने सपनों को पूरा करने के लिए। तो ये प्लान की देन नहीं है, ये प्रोग्राम की देन है। प्लान देखने से व्यक्ति ज्वाइन होता है, लेकिन प्रोग्राम देखने से व्यक्ति काम करता है। आप अपने बच्चों को पढ़ने के लिए विदेश भेजते हैं। दोस्तों, जेएमवीडी बिजनेस में अवेयरनेस इनकम इतनी अच्छी है, आप अपने एक बच्चे, दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे, पाँच बच्चे, जितने भी बच्चे आपके हों उनको आप खूब पढ़ाइए, खूब इन्वेस्ट कीजिए और उनको एक दिन लाखों रुपए की सैलरी मिले, करोड़ों रुपया वो महीना कमाए, चाहे बिजनेस से चाहे किसी और काम से, क्या गारंटी है बुढ़ापे में एक रुपये आपको आएगा? मैं आपको एक चीज बोल रहा हूं, आज से ये अपने दिल में ठान लीजिएगा, जब भी जेएमबीडी कंपनी का कोई भी बड़ा फंक्शन हो, पूरे भारत में, पूरे विश्व में, जिन लोगों को आप कामयाब करना चाहते हैं, अपनी अवेयरनेस के लोगों को अपना बच्चा मानकर उस प्रोग्राम में ले जाके जरूर बैठ जाइएगा। क्या होगा ये आप नहीं जान पाएँगे। आपके घर में नौ महीने के बाद बच्चा आता है, तब आपको पता चलता है, लेकिन वो बच्चा पेट में कब गया, कब बना, कब तैयार हुआ, कुछ पता चलता है? अगर नौ महीने के अंदर आप रोज पेट को फाड़ो, चीरो, देखो बच्चा कहाँ बन रहा है, कैसे बन रहा है, कब बन रहा है, आपको कुछ दिखेगा?
लेकिन आप विश्वास करते हो और बच्चा बन रहा होता है और फिर आपको नौ महीने के बाद दिखता है। नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस में अभी जीएमबीडी का प्लान ऐसा आ चुका है कि आप छह महीने में करोड़पति बन सकते हैं, सत्रह महीने में बन सकते हैं, लेकिन जो परिपक्व होना है वो पाँच साल, उसको नहीं डिले किया जा सकता। पाँच साल एक लक्ष्य ले लीजिए, कोई भी बड़ा सेमिनार होगा, मैं अपने अवेयरनेस के लोगों को लेकर उस सेमिनार में ज़रूर बैठूँगा। वो सेमिनार आपको कितना समझ में आया ये मायने नहीं रखता, आप जिनके साथ बैठे हैं उनको कितना समझ में आया ये बहुत मायने रखता है। और दोस्तों आज मैंने ग्रुप में एक वीडियो भेजा था, आप जीवन में 80 दिवाली कैसे मनाना चाहते हैं? क्योंकि अगर आप 80 साल जिएँगे तो 80 दिवाली से ज़्यादा नहीं मना पाएँगे, अगर आप 100 साल जिएँगे तो 100 दिवाली से ज़्यादा नहीं मना पाएँगे। आप 100 होली, 100 ईद, 100 बकरीद, 100 नया साल, 100 रक्षाबंधन से ज़्यादा नहीं मना पाएँगे। और अभी आप जितने साल के हैं उतने ही दिवाली आपने मनाया। अगर आज आप 55 साल के हैं तो अब तक आपने 55 दिवाली मनाई है। बचा 35 साल, अगर आप 80 साल जिएँगे तो अब आपको सोचना है कि जैसे मेरी 55 दिवाली बीती वैसे ही मेरी 35 दिवाली बीते। एक दिन दिवाली, बाकी पूरा साल जेब खाली, अपनों की गाली, कोई नहीं बजाने वाला है अपनी बात सुनकर ताली, नहीं बनी आज तक अपने जीवन पर कोई कव्वाली, क्योंकि हम सही से नहीं बन पाए अपने ज़िंदगी के माली। लेकिन अभी भी है मौका, और अगर अभी भी आपने अपनी ज़िंदगी संभाली तो बची हुई पैंतीस दिवाली हर दिन दिवाली हो सकती है। इतना पैसा हो सकता है कि हर दिन आप नया कपड़ा पहन सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में कोई लफड़ा नहीं होगा। इतना पैसा होगा कि आपके फ्रिज में हमेशा मिठाई होगी। इतना समय होगा आपके पास अगले छह महीने, अगले सत्रह महीने, अगले पाँच साल के बाद कि आप केवल घूमेंगे, टहलेंगे और अपनों और अपने से मिलेंगे। ऐसा ही एक माहौल 25 अक्टूबर को डॉक्टर आज़ाद सर पंजाब में बनाने जा रहे हैं। सीखिए डॉक्टर आनंद सर से। कंपनी से नहीं बोला मेरे यहाँ सेमिनार करो, सारी ज़िम्मेदारी खुद ले रहे हैं। यहाँ पर आप किसी को बुलाओ तो वो आपसे पूछता है सर हमारे रुकने की क्या व्यवस्था करेंगे आप? आज़ाद सर जी ने ये नहीं बोला, इज़्ज़त नहीं मांगी, ऐसा काम करो कि इज़्ज़त मिले। सबके रुकने की व्यवस्था कर रहे हैं, ऐसे जैसे अपने बेटे की शादी कर रहे हो।
एक माहौल बना रहे हैं पंजाब में कि सबसे बड़ा टर्नओवर पंजाब का जाए। पूरे भारत का बिज़नेस एक तरफ़, पंजाब का बिज़नेस एक तरफ़। अगर ऐसा उन्होंने बोला था तो वो करके दिखा रहे हैं। उस लक्ष्य पर अडिग है। और आज मेरी आप लोगों से इसी बात पर मीटिंग है कि टारगेट कैसे गेट होता है। आप सबके जीवन में 25 अक्टूबर आएगा। या तो आप पंजाब में होंगे, या तो अपने घर में होंगे। तीसरी जगह और कहीं नहीं होंगे। और भगवान तीसरी जगह कहीं आपको रखे भी ना। लेकिन अपने घर पे रुकना आसान है, लेकिन पंजाब जाना मुश्किल है। लेकिन उस मुश्किल के पीछे ही आपकी मंजिल है। चौबीस को आप सब दिवाली मनाएँगे और बड़े प्यार से बोलेंगे, हैप्पी दिवाली। जेब वैसे ही खाली। अगर कोई बहन, कोई भाई, कोई माँ बाप बोले, पाँच लाख निकाल के देना बेटा हैप्पी दिवाली के दिन, तुरंत मुँह बन जाएगा एकदम। हैप्पी न्यू ईयर, कितने दिन? चार दिन, पाँच दिन, दस दिन, फिर वही टीयर, वही गियर, वही नियर, वही बियर, कुछ भी नहीं है। लेकिन दोस्तों, मेरा एक विश्वास है, जो 25 अक्टूबर को पंजाब पहुँच गया, जिसने वो मुश्किल काम कर लिया, जिसने इस बार की दिवाली छोड़ दी, अगली दिवाली उसके जीवन में एक दिन की नहीं होगी, तीन सौ पैंसठ दिन की होगी। क्योंकि छह महीने में भी करोड़पति बना जा रहा है। और उस माहौल को वहाँ चरित्रार्थ होते हुए आप सब देखेंगे। और इसीलिए मेरा आप लोगों से ये कहना है कि अगर नंबर वन बन के रहना है तो अपना लक्ष्य बनाइए पहले नंबर वन बनना। और उसके लिए सब छोड़ दीजिए। अभी आज मेरी आपसे बात होगी, इसी पहलू पर बात होगी, लेकिन केवल पंजाब नहीं, पूरे भारत नहीं, पूरे विश्व में। और आप देखिए जितने भी सफल लोग हैं, मुझे याद है आज मोदी केयर में सुरेखा भार्गव मैम का नाम इज़्ज़त से दुनिया लेती है, सब उनकी तरह करोड़ों कमाना चाहते हैं, लेकिन उनकी उस बात को कोई याद नहीं रखता कि जब उन्होंने मोदी केयर ज्वाइन किया था और वो दिल्ली में रहती थी और उनको पता चला कि कलकत्ता में सेमिनार हो रहा है और उन्होंने अपने पति से बोला कि मुझे उस सेमिनार में जाना है, और उनके पति ने बोला कि जानती हो कितना दूर है और कितना पैसा लगेगा।
तो सुरेखा भार्गव जी ने अपने अपलाइन को ये नहीं बोला कि सर मैंने अपने पति से बात की और उन्होंने मना की, कर दिया, सॉरी मैं नहीं आ सकती, मैं तो महिला हूँ सर, अब हस्बैंड ही मना कर रहे हैं तो मैं फिर क्या कर सकती हूँ, मैं तो फैमिली वाली हूँ सर, छोटा सा बच्चा है। ऐसा उन्होंने नहीं बोला, बल्कि उन्होंने अपने पति को जवाब दिया कि मैं रिटेलिंग करके सारे पैसे दोबारा कमा के आपको वापस कर दूँगी, लेकिन वहाँ एक बहुत बड़ा सेमिनार हो रहा है जहाँ मुझे जाना है। और अगर आपको मेरी बात पे विश्वास ना हो तो ये मीटिंग खत्म होने के बाद दोस्तों यूट्यूब पर सुरेखा भार्गव सक्सेस सेलिब्रेशन डाल दीजिएगा, एक घंटे की उनकी वीडियो है, सुन लीजिएगा। और फिर देखिए जो सफल लोगों ने किया है, जब हम वो करेंगे तब हम सफल बनेंगे। चीनी चीनी कहकर मुँह मीठा नहीं होता, मैंने कई बार आप लोगों को बोला है, चीनी खानी पड़ती है। वो इंसान जो उन्नीस सौ अट्ठानबे में कलकत्ता गई, वहाँ सेमिनार देखा, हृदय परिवर्तन हुआ और आज करोड़ों रुपया महीना कमा रही है। बाकी सब इतिहास है, लेकिन मायने ये रखता है कैसा उनका प्रयास था, ये बहुत मायने रखता है दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों से उसी विषय पर चर्चा करने चल रहा हूँ दोस्तों, अपने जीवन का लक्ष्य, target कैसे पूरा होगा, किसका पूरा होता है, कब पूरा होता है, क्यों पूरा होता है और क्यों 90% लोगों का target पूरा नहीं होता। बहुत ध्यान से मीटिंग को समझिएगा, सुनिएगा। आपके जीवन की बात कर रहा हूं, कहानी नहीं सुना रहा हूं, आपके जीवन की बात कर रहा हूं, अपनी कहानी नहीं सुना रहा हूं, मनोरंजन नहीं कर रहा हूं। इसको सुनने के बाद, समझने के बाद आप ये नहीं बोलेंगे मजा आ गया, आप बोलेंगे मजा आ रहा है। लेकिन जब इस बात को आप गहराई से समझेंगे तब। तो मैं आप सभी लोगों की स्क्रीन को शेयर कर रहा हूं और हम लोग चलते हैं उस यात्रा पर, जो यात्रा हमारे जिंदगी को बदलने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगी। target कब और किसका Get होता है? Get मतलब प्राप्त। इस दुनिया में target Get करना हर कोई चाहता है, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि target ही कोई नहीं बनाता जल्दी।
जैसे कि दोस्तों, अगर मैं आपसे एक चीज़ बोलूँ कि आपको पहाड़ पर चढ़ने के लिए सबसे पहली चीज़ क्या चाहिए? सोचिए, मैं एक मिनट का समय दे रहा हूँ आप सब लोगों को। पहाड़ पर चढ़ने के लिए आप सब लोगों को सबसे पहली चीज़ क्या चाहिए? अब आप सब सोच रहे होंगे। कुछ लोग सोच रहे होंगे हाथ पैर, कुछ लोग कह रहे होंगे हौसला, कुछ लोग कह रहे होंगे ताकत, कुछ लोग सोच रहे होंगे रस्सी, कुछ लोग कह रहे होंगे जो जो भी आप कह रहे हो। मैं इस मीटिंग के अंत में बताऊँगा पहाड़ पर चढ़ने के लिए सबसे पहली चीज़ आपके पास क्या होनी चाहिए। अभी मीटिंग शुरू करते हैं। टारगेट का मतलब दोस्तों लक्ष्य। दुनिया में 90 परसेंट लोग बिना लक्ष्य के काम करते हैं या छोट छोटे मोटे लक्ष्य के साथ काम करते हैं। आप देखिए, आप अपने आप को देखिए, अपने रिश्तेदार को देखिए, या तो उनके जीवन में लक्ष्य नहीं होगा और या तो उनका लक्ष्य होगा तो बहुत छोटा मोटा होगा। आप देखिए दुनिया के नब्बे परसेंट लोग क्या कहते हैं, भाई पहले मेरा आज तो चल जाए, पहले मेरा प्रेजेंट तो चल जाए, मैं अपने प्रेजेंट को देख लूँ। दुनिया के नब्बे परसेंट लोग आज में जीते हैं और कभी उनका आज सही नहीं हो पाता। बीस साल में जब वो जवान होते हैं तब वो अपना अपने परिवार का आज सुधारना शुरू करते हैं और साठ साल के होके रिटायर हो जाते हैं, लेकिन उनके परिवार का या उनकी ज़िंदगी का आज कभी सही नहीं होता। और फिर वही चीज़ वो अपने बच्चे के कंधे पे डाल देते हैं कि बेटा पूरी ज़िंदगी मैंने काम किया लेकिन आज सही नहीं हुआ, अब तू अपने आज को सही करने के लिए काम कर। दुनिया के नब्बे परसेंट लोगों की दोस्तों यही कहानी है कि वो अपने आज को सही करने के लिए काम करते हैं, छोटे लक्ष्य। अब आज सही करना मतलब छोटा लक्ष्य, एक दिन में क्या हो जाएगा? एक सेकंड में आदमी मरता है, लेकिन एक सेकंड, एक मिनट, एक घंटा, एक दिन में आदमी बनता नहीं है, नौ महीना चाहिए। लेकिन दुनिया के दस परसेंट लोग लक्ष्य के साथ काम करते हैं और बहुत बड़े बड़े लक्ष्य के साथ काम करते हैं। अभी हम, आप जिस मोबाइल को चला रहे हैं, हम आप ये सोच के खुश हैं कि हमने लेटेस्ट मॉडल खरीदा है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसी कंपनी का मालिक, जिस कंपनी की मोबाइल आप चला रहे हो, वो पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के बाद मार्केट में क्या आने वाला है और क्या उसे बनाना है और कितना बनाना है, उस पर रिसर्च वो अपनी शुरू कर चुका है। उसके पास बड़े लक्ष्य हैं, वो लक्ष्य के साथ काम करता है।
उसके लक्ष्य कभी आज में नहीं होते, उसके लक्ष्य हमेशा कल में होते हैं, क्योंकि उसे पता है मेरा आज और मेरा कल में भी तो एक आज छुपा है, वो भी तो आज बनकर ही मेरी लाइफ में आएगा। उनके लक्ष्य कल के होते हैं, इसलिए उनके आने वाले आज सुधर जाते हैं। हमारे लक्ष्य आज के होते हैं, इसलिए हमारे आने वाले आज भी बिगड़ जाते हैं। दुनिया के 90 परसेंट लोग 10 परसेंट लक्ष्मी से ज़्यादा अपने जीवन में नहीं बना पाते। सोचिए क्या आंकड़ा है। दुनिया के 90 परसेंट लोग 10 परसेंट से ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाते, लेकिन दुनिया के 10 परसेंट लोग 90 परसेंट पैसे से ज़्यादा के मालिक। दुनिया की <clears throat> 90 percent Lakshmi 10 percent लोगों के पास है। बात समझ में आ रही है? ये आंकड़े कई बार आपने सुने होंगे, लेकिन जो समझाना चाह रहा हूँ उसे समझिएगा। दुनिया के 10 परसेंट लोगों के पास इसलिए 90 परसेंट लक्ष्मी है क्योंकि दुनिया के 10 परसेंट के पास उनका लक्ष्य है और लक्ष्मी लक्ष्य में छिपी है। ये हमेशा याद रखिएगा। आपका लक्ष्य ही छोटा है तो लक्ष्मी बड़ी कहाँ से आई? लक्ष्मी ज़्यादा चाहते हैं तो लक्ष्य बड़ा बनाइए और फिर उस पर कड़ी मेहनत कीजिए। बड़ा लक्ष्य का मतलब जो लक्ष्य एक दिन में पूरा हो जाए वो कभी लक्ष्य ही नहीं है। जो लक्ष्य एक सेकंड में पूरा हो जाए वो कभी लक्ष्य ही नहीं है। लक्ष्य वो जिसके लिए छह महीने, साठ महीने जमकर पसीना बहाना पड़े, दिन रात एक कर देना पड़े। प्रधानमंत्री का चुनाव आप एक रात में प्रचार करके कैसे जीत पाएँगे? गाँव के प्रधान का जो प्रचार होता है वो एक महीने, दो महीने पहले शुरू होता है, लेकिन प्रधानमंत्री का जो प्रचार होता है वो छह महीने, एक साल, दो साल पहले शुरू हो जाता है। उसे लक्ष्य कहते हैं, बड़ा लक्ष्य। लक्ष्य को ही इंग्लिश में दोस्तों टारगेट कहते हैं। अब 90 परसेंट लोग इसलिए टारगेट गेट नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास टारगेट ही नहीं है। अब टारगेट ही नहीं है तो गेट क्या करेंगे आप? आप किसी दुकान पर जाइए और उस दुकान पर जाकर आप बोलिए मुझे कुछ दे दो, वो दुकानदार बोलेगा क्या दे दूँ? आप उससे बोलिए कुछ भी दे दो। वो बोलेगा अरे भाई क्या दे दूँ? आप बोलो बस कुछ भी दे दो। अब आप मुझे बताइए आपको क्या दे पाएगा?
अब आप लोग सोच रहे होंगे, वो कुछ नहीं देगा, हमको लौटा देगा। हो सकता है वो दुकानदार ऐसा करे भी, लेकिन अगर मैं उस दुकानदार की जगह होऊँगा तो मैं आपको खाली नहीं जाने दूँगा। मैं आपको तीन चार बार पूछूँगा क्या दे दूँ, लेकिन अगर आप फिर भी बोलेंगे कुछ भी दे दो तो फिर मैं आपको अपनी दुकान की वो चीज़ दे दूँगा जो मेरे से बिक नहीं रही, जो खराब हो गई है, जिसे कोई लेना नहीं चाहता। क्योंकि आप कहीं नहीं रहे हो मुझे ये दे दो, मुझे ये दे दो, आप कह रहे हो कुछ भी दे दो। और आज नब्बे परसेंट लोग भगवान के सामने जाकर भी यही कहते भगवान मुझे कुछ बना दो, भगवान मुझे कुछ दे दो, बना दो आदमी किसी काम का। अरे किस काम का? जो डॉक्टर बना है उसने भगवान से कहा भगवान मुझे डॉक्टर बना दो, उसने लक्ष्य तय किया। जो इंजीनियर बना है उसने भगवान से कहा भगवान मुझे इंजीनियर बना दो, उसने लक्ष्य तय किया। अभी मैं आपको आज बहुत सारी बातें करूँगा जिसमें दिखाऊँगा लोगों ने अपने लक्ष्य को पाने के लिए क्या क्या छोड़ा है, और दुनिया के नब्बे परसेंट लोग अपने लक्ष्य को पाने के लिए कुछ छोड़ते ही नहीं है। बस भगवान मुझे कुछ बना दो। अरे भगवान अगर कुछ बना देगा फिर दुनिया में कोई तुम्हारे लिए ताली नहीं बजाएगा, तुम पूरी दुनिया के लिए ताली बजाओगे। और सोच लो पूरी दुनिया के लिए ताली कौन बजाता है? भगवान उसको कुछ ही बनाता है, ना वो प्लस में होता है ना वो माइनस में होता है, ना वो लेडीज़ में होता है ना वो जेंट्स में होता है। भगवान ने उसे कुछ बना दिया और उसको संसार का कोई सुख नहीं मिलता। पैसा तो उसके पास भी बहुत है, लेकिन संसार में ना वो पिता का सुख ले सकता है, ना पत्नी का सुख ले सकता है, ना बाप का सुख ले सकता है। दूसरे के लिए ज़िंदगी भर ताली बजाता है, लेकिन उसके लिए कोई ताली नहीं बजाता, क्योंकि उसने भगवान से कहा ही नहीं भगवान मुझे लेडीज़ बना दो, भगवान मुझे जेंट्स बना दो। लक्ष्य कल से, आज से जब भी पूजा करना, बता भगवान से बोलना, भगवान मुझे सौ लोगों को करोड़पति बनाने वाला इंसान बना दो, भगवान मुझे एक लाख लोगों को करोड़पति बनाने वाला इंसान बना दो, भगवान मैं एक करोड़ लोगों को करोड़पति बनाना चाहता हूँ, मुझे ऐसा इंसान बना दो। ऐसा लक्ष्य लो। और फिर ऐसा बोल के घर में मत बैठ जाना, लोगों को करोड़पति बनाने के लिए मेहनत करना। एक बार एक लड़की तपस्या कर रही थी भगवान शंकर की, दोस्तों भगवान शंकर प्रकट हुए। भगवान शंकर ने कहा, पुत्री वरदान मांग, मैं तेरी तपस्या से बहुत प्रसन्न हूँ, लेकिन शर्त एक है, उसके बाद वरदान मांगना।
तू अगर कुछ मांगेगी तुझे कुछ नहीं दूँगा, बाकी दुनिया में तू किसी के लिए कुछ भी मांग ले तुझे मिल जाएगा। लड़की ने कहा, प्रभु मैंने अपने लिए तपस्या ही नहीं की, मुझे तो कुछ चाहिए ही नहीं। भगवान भी डिस्टर्ब। भगवान ने कहा, फिर किसके लिए तपस्या की है तूने? दुनिया अपने लिए तपस्या करती है, तूने किसके लिए की? लड़की ने कहा, प्रभु मैंने तपस्या अपनी माँ के लिए की है। भगवान ने कहा, क्या चाहिए तेरी माँ को, बता। बोले, बस उन्हें एक अच्छा दामाद दे दो। आप सोचिए, अगर माँ को एक अच्छा दामाद मिलेगा तो लड़की को तो एक अच्छा पति अपने आप मिल गया। लड़की ने बिना अपने लिए कुछ मांग के भी सब कुछ मांग लिया। और जेएमबीडी में 50% अवेयरनेस यही तो है। अपने लिए कुछ मत मांगिए। अपनी टीम में 10 लोगों को आप एक एक करोड़ रुपया महीना कमवाने लग जाइए, आपकी टीम में 10 करोड़ बटने लग जाए, 5 करोड़ महीना आपको वैसे ही आएगा। आप एक करोड़पति नहीं, आप 5 करोड़पति होंगे हर महीने। अपने लिए कुछ मत मांगिए। लेकिन सोचिए कितना बड़ा लक्ष्य है कि भगवान मैं 100 लोगों को करोड़पति बनाने वाला इंसान बन जाऊँ। इसके लिए फिर तो भागना पड़ेगा, फिर जागना पड़ेगा, फिर 100 लोग ढूँढने पड़ेंगे, फिर उनके साथ मेहनत करनी पड़ेगी। इन सब में समस्या तो बहुत है, तपस्या भी बहुत है, लेकिन इस सबको करने के बाद जो एंजॉयमेंट है, जो जिंदगी जीने का मजा है, वो उसके बाद ही दोस्तों आपको पता चलेगा। कभी ऐसी जिंदगी जीकर देखो, और आज तक आपकी जो जिंदगी है वो बिना लक्ष्य के है, इसलिए कहीं नहीं पहुँची। या तो अभी तक आपकी जिंदगी बिना लक्ष्य के है, या तो रोज आपका लक्ष्य बदलता रहता है। किसी लक्ष्य पर आप टिकते नहीं, जैसे ही लक्ष्य पूरा नहीं होता आप लक्ष्य ही बदल देते हो। अभी बहुत अच्छी बात उस दिन मनोज शरण जी ने कहा था कि एक काम हजार तरीके से कीजिए, लेकिन हजार काम, एक काम हजार तरीके से भले कीजिए, लेकिन हजार काम एक तरीके से मत कीजिए। एक लक्ष्य को अपनी जिंदगी बना लो। महात्मा गांधी अठारह सौ तिरानबे में जेल रेल से निकाले गए, अठारह सौ तिरानबे में, और 1947 में दोस्तों देश आजाद हुआ। पूरा सत्तावन साल, आप सोचिए, पूरा का पूरा चौवन साल, पूरे के पूरे चौवन साल एक लक्ष्य को समर्पित हो गए।
एक लक्ष्य को समर्पित हो गए। और इसीलिए अपने बच्चों के पिता नहीं, राष्ट्रपिता बनकर मरे हैं। पिता बनने वाली मेहनत की है तो राष्ट्रपिता बनने वाली भी मेहनत की है। कमियाँ, अच्छाइयाँ सब में है। आप गांधी को कितना मानते हैं, नहीं मानते हैं, कितना जानते हैं, नहीं जानते हैं, मुझे इससे मतलब नहीं है। मैं सिर्फ़ ये आपको समझाना चाहता हूँ, एक लक्ष्य के लिए चौवन साल कौन इंसान दे सकता है? और इसीलिए उनकी धोती में एक भी जेब नहीं थी, लेकिन आज वो हर जेब में नज़र आते हैं, क्योंकि अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए उन्होंने चौवन साल दिए और गांधी जी पहले लंगोट में आए, तब 500 के नोट में आए, तब 2000 के नोट में आए। अपने उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए उन्होंने कोट उतार दिया, पैंट उतार उतार दिया और आधी धोती में आ गई, लंगोट में आ गए। अभी कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बना के डाली थी जिसमें देखिए गांधी जी के बचपन की तस्वीर, किस परिवार में वो पैदा हुए थे। उस परिवार में 1800 सदी में उनके परिवार वाले उनकी फ़ोटो खिंचा रहे हैं। क्या वो गरीब परिवार के बच्चे थे? क्या आधी धोती पहनने वाले थे वो? क्या उनके पास पैसा नहीं था? लेकिन अपने उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए उन्होंने हज़ारों तरीके बदले एक लक्ष्य को पाने के लिए। सब कुछ हर हद पार कर दी और इसीलिए सरहद पार कर दी। और अभी मैं आपको दिखाऊँगा, जिन अंग्रेज़ों ने उन्हें कभी ट्रेन से निकाला था, उन्हीं अंग्रेज़ों ने ब्रिटेन में उनके नाम का सिक्का लॉन्च किया है। ये मैं अभी आप प्रूफ के साथ में बात करूँगा, मैं कोई बात हवा हवाई में नहीं करता, प्रूफ के साथ। इसे कहते हैं ज़िंदगी। उनके नाम का सिक्का आज उस देश में लॉन्च हो रहा है जिस देश के लोगों ने उन्हें कभी ट्रेन से निकाला था। ऐसा लक्ष्य अपनी ज़िंदगी का बनाइए। अभी आपकी ज़िंदगी अगर यही खत्म हो जाए दोस्तों, जहाँ आज है, तो अभी तक की पिक्चर फ्लॉप है, कोई देखने नहीं आएगा। अभी तक कोई लक्ष्य ऐसा आपने हासिल नहीं किया जिसकी वजह से तेरह दिन के बाद भी आपका परिवार, आपका समाज, आपका रिश्तेदार या ये संसार, ये देश आपको याद रखे। जिस परिवार के लिए आप कोई दिवाली, कोई होली, कोई नया साल कुछ नहीं छोड़ते, वही तेरह दिन के बाद आपको भूल जाएगा। लेकिन मेरे दोस्त, पिक्चर अभी बाकी है, पार्टी तो अभी शुरू हुई है। बची हुई ज़िंदगी लक्ष्य के हवाले कर दो, बनाओ अपने जीवन का एक लक्ष्य, लोगों को करोड़पति बनाने का, कभी भी आपके घर वाले भले आपको याद रखें या ना रखें, आज गांधी के परिवार में गांधी की तस्वीर है या नहीं है, लेकिन हर कार्यालय में, हर व्यक्ति के घर में कहीं ना कहीं गांधी की तस्वीर और हर व्यक्ति की जेब में कहीं ना कहीं गांधी की तस्वीर है। यह है लक्ष्य। चौवन दिन में पूरा नहीं हुआ, चौवन साल, क्योंकि पिता नहीं बनना था, ईश्वर को राष्ट्रपिता बनाना था, तो उसका कीमत भी तो अदा कराना था। लक्ष्य, target. लक्ष्य का मतलब दोस्तों गोल। जिसके जीवन में गोल होता है उसी का जीवन अनमोल होता है। जिसके जीवन में गोल नहीं होता उसके जीवन में केवल टाल मटोल होता है। लोग करोड़पति बनना चाहते हैं, लेकिन प्लान दिखाना है आज, अरे छोड़ो आज दीपावली है कल चल लेंगे। भैया ये एक दिन उस छह महीने में गिना जाएगा, ये एक दिन उस सत्रह महीने में गिना जाएगा। आप फौज में भर्ती होते हो, क्या दीपी दीपावली की छुट्टी में घर आ जाते हो आप? कितनी बार आपने देखा होगा क्रिकेट शूटिंग में कितने लोग अपने घर नहीं आते, वो प्रैक्टिस करते हैं। आप करोड़पति बनने के मिशन में हो और अगर उसी मिशन के बीच दीपावली आ रही है तो आप दीपावली कैसे मना सकते हो? और एक दीपावली कैसे मना सकते हो जब आपकी हर दिन दीपावली होने वाली है, हर दिन आपकी होली होने वाली है, हर दिन आपका ईद बकरीद होने वाला है, हर दिन आपका नया साल होने वाला है। ये टाल मटोल क्यों? क्योंकि आपने गोल नहीं बनाया। और इसीलिए आज आपके परिवार वाले आपकी फिक्र भले करते हो, एक रात आप घर मत आइए, आपकी फिक्र होगी। दो रात आप घर मत आइए, आपके लिए एफआईआर लिखवा दिया जाएगा। तीन रात आप घर मत आइए, पेपर में आपकी फोटो दी जाएगी। फिक्र है लेकिन फक्र नहीं है। फक्र इसलिए नहीं है क्योंकि आपने अपने जीवन को अभी तक अनमोल नहीं बनाया। और जीवन अनमोल इसलिए नहीं है क्योंकि आपने अपने जीवन का भी कोई गोल ही नहीं बनाया। आपने अपने जीवन का गोल बनाया पति बनना, पिता बनना, मकान बनवाना, गाड़ी खरीदना। दुनिया का कौन सा इंसान ये गोल नहीं बनाता? दुनिया में किस जानवर के पास उसकी बीबी नहीं है? दुनिया में किस जानवर के पास उसका पति नहीं है, उसके बच्चे नहीं है? दुनिया में किस चिड़िया के पास उसका मकान घोंसला नहीं है? ये तो हंड्रेड परसेंट जो जो कर रहे वो काम हो गया। दस परसेंट लोगों वाला गोल बनाइए और उस गोल के लिए समर्पित हो जाइए ताकि एक दिन दुनिया आपके सामने अर्पित हो जाए।
आर्यभट्ट, चाणक्य जी, कलाम जी, धोनी जी, अमिताभ जी, लता मंगेशकर जी, एडिसन जी, राइट बंधु जी, महात्मा गांधी जी, सरदार पटेल जी, महेंद्र सिंह धोनी जी, ये जितने भी नाम मैं यहाँ लिख रहा हूँ, इनका जीवन अनमोल क्यों है? क्योंकि इनकी लाइफ में एक गोल है। कोई फ़िल्मों का सुपरस्टार बनने के लिए कलकत्ता छोड़ के मुंबई आ जाता है, ऑटो चलाने को तैयार हो जाता है, कोई अपनी सरकारी नौकरी छोड़ देता है क्रिकेट के लिए, कोई पंद्रह पंद्रह दिन अपनी प्रयोगशाला में बिताता है। सबके जीवन का एक गोल था। ये सब एक क्षेत्र में हिट हुए हैं। किसी का लक्ष्य था भारत को अखंड बनाना, चाहे वो चाणक्य जी हो, चाहे वो सरदार पटेल जी हो, सरदार देश को अखंड बनाना, उसके लिए उन्होंने जीवन न्योछावर कर दिया, आज भी ज़िंदा है। किसी का सपना था देश के लिए मिसाइल बनाना, किसी का सपना था अच्छे से अच्छे गाने गाना, अंतिम सांस तक गाना गाना, किसी का सपना था देश को आज़ाद कराना। अगर ये सारे लोग जो आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहे हैं, जरा सोचो, ये केवल अपने परिवार के लिए और एक दो तीन चार पाँच दस दिवाली होली मनाने के लिए जीते, तो क्या आज इनका नाम इस स्क्रीन पे लिखा होता? हमारा आपका नाम कल किसी स्क्रीन पर लिखा होगा या नहीं लिखा होगा, ये आज हमारे आपके कर्म और हमारे आपके निर्णय पर निर्भर करेगा। कितने ऐसे मैच आए होंगे धोनी के। मुझे याद है जब धोनी की वाइफ पहली बार प्रेग्नेंट बनी और उनको लड़की हुई, एक दिन पहले पेपर में आया था कि कल धोनी जी मेदांता गुरुग्राम आएँगे, गुड़गांव आएँगे। उस समय नाम गुड़गांव था क्योंकि उनकी वाइफ पहली बार प्रेग्नेंट है और डिलीवरी कभी भी हो सकती है। लेकिन दूसरे दिन धोनी का स्टेटमेंट आया, मैं नहीं आऊँगा। पहले दिन का स्टेटमेंट मीडिया ने दिया था, दूसरे दिन का स्टेटमेंट धोनी ने दिया, मैं नहीं आऊँगा क्योंकि मैं अपनी बच्चे का बाप ज़िंदगी भर रहूँगा, लेकिन मैं भारतीय क्रिकेट टीम का कप्तान ज़िंदगी भर नहीं रहूँगा, मैं नहीं आऊँगा। और धोनी नहीं आए। आज मुझे बताइए, उनकी बीबी और उनके बच्चों को उन पर फक्र होगा या फिक्र होगी? दोस्तों यही होता है। और जब ये आपकी लाइफ में आए तो आपको भी करके दिखाना होता है। और मेरी लाइफ में भी जब ये आया, मेरी वाइफ जब हॉस्पिटल में भर्ती हुई और घर से फोन आया, दादा जी का फोन आया, भाभी जी का फोन आया कि पूजा हॉस्पिटल में है, वापस आ जाओ, मुझे धोनी की वही बात याद आई।
और मैं वापस नहीं आया। ये करके भी दिखाना होता, केवल मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग ऐसी बातें करते हैं जो उनके जीवन में वो खुद कहीं करते दिखाई नहीं देते। दोस्तों, शेर ही शेर पैदा करता है। अगर आप बातूनी लीडर हैं तो आप कैसी टीम पैदा करेंगे? बातूनी टीम पैदा करेंगे। लेकिन अगर आप जुनूनी लीडर हैं, तभी आप जुनूनी जुनूनी टीम पैदा कर पाएँगे। किससे झूठ बोल रहे हो? अपनी आत्मा और परमात्मा से आप कभी झूठ बोल सकते हो? कभी नहीं बोल सकते। तो इसलिए दोस्तों, अपने जीवन का लक्ष्य बनाइए और टारगेट दो शब्दों से मिलकर बना है दोस्तों। पहला टी ए आर टार और दूसरा जी ई टी गेट। अब इसकी गहराई आप समझिए। टी से अपने टारगेट को टाइम बाउंड कीजिए। जब तक आपका लक्ष्य टाइम बाउंड नहीं होगा, वो कभी पूरा नहीं हो सकता। जैसे कि बच्चे का जन्म नौ महीने में होगा, टाइम बाउंड है। अगर ये नौ महीना टाइम बाउंड ना हो तो एक महिला को जो दर्द होता है बच्चा होते समय, वो वहीं रोक दे, रुक जाइए रुक जाइए, अभी कुछ महीने मुझे और मोहलत दे दीजिए, अभी बहुत दर्द हो रहा है, इतना मैं तैयार नहीं हूँ, थोड़ा मैं और अपनी बॉडी को अच्छा कर लूँ, फिर आगे बच्चे को जन्म दे दूँगी। और एक बच्चा नौ महीना नहीं, नौ साल, अट्ठारह साल का माँ के पेट में ही हो जाए, क्योंकि जैसे ही हद पार करे दर्द, कोई ना कोई महिला रोक देगी, रुक जाइए रुक जाइए। लेकिन ईश्वर ने टाइम बाउंड कर दिया है। तुम पतली हो, तुम मोटी हो, तुम छोटी हो, तुम खोटी हो, तुम बड़ी हो, तुम खड़ी हो, तुम गड़बड़ी हो, कुछ भी हो, बच्चा तो नौ महीने में बाहर आएगा। और फिर वो हद पार होती है और बच्चे का जन्म होता है। डीओबी हमारी आपकी डेट ऑफ़ बर्थ, वो एक टाइम बाउंड है दुनिया में आने का। उस समय हमें आना था, और चाहे बरसात हुई, चाहे पितृ पक्ष चल रहा था, चाहे शुक्ल पक्ष चल रहा था, चाहे नवरात्र चल रहा था, चाहे कोई भी दिन था, हम दुनिया में आए। वरना अगर ये टाइम बाउंड ना ईश्वर करता तो लोग बोल देते अभी अभी मतलब पितृपक्ष में बच्चे को नहीं आना चाहिए। जैसे पितृपक्ष में लोग बहुत सारा काम नहीं करते, अभी रुक जाओ, ये महीना पार कर दो, मेरे घर में पैसा नहीं है। लेकिन ईश्वर ने एक टाइम बाउंड बनाया, बेटा तेरे घर में इस दिन इस पले बच्चा जाएगा, जो इसके लिए करना है कर। डीओबी के साथ डीओडी, डेट ऑफ़ डेथ। कई लोग जाते हैं दुनिया से और फिर दुनिया क्या बोलती है, भैया समय पूरा हो गया। और जब समय पूरा हो जाता है, ईश्वर बुला लेता है, तो एक पल भी कोई रुक नहीं सकता। मतलब डेट ऑफ़ डेथ पक्की है, डेट ऑफ़ बर्थ भी पक्की है, डेट ऑफ़ डेथ भी पक्की है, सब टाइम बाउंड है। क्रिकेट मैच पचास ओवर, बीस ओवर, टेस्ट मैच भले पाँच दिन का होता है, लेकिन वो भी टाइम बाउंड है, पाँच ही दिन का होगा भैया, छह दिन का नहीं होगा।
टाइम बाउंड। शादी की डेट जब फिक्स हो जाती है, देखिए शादी के लिए हर इंतज़ाम हो जाता है, लेकिन जब जब तक डेट नहीं फिक्स होती कोई इंतज़ाम नहीं होता। परीक्षा जब डेट शीट आ जाती है, आदमी तैयारी में लग जाता है। अगर यही परीक्षा का टाइम बाउंड ना हो कि ये फरवरी मार्च में होगी, बच्चा जाकर क्या बोलेगा विद्यालय में, गुरुजी थोड़ा समय हमें और दे दीजिए, हमें दो चार छह महीने और दे दीजिए, हम जब तैयार हो लेंगे हम आपको फ़ीस देते रहेंगे, हम आपके स्कूल से नाम नहीं कटवाएँगे, हम आकर एग्ज़ाम दे जाएँगे, गुरुजी आप चिंता मत कीजिए, आप परेशान मत होइए, बस थोड़ा सा टाइम मुझे और दे दीजिए। लेकिन अगर ऐसा हो जाए दोस्तों, तो कोई बच्चा फ़र्स्ट से सेकंड में, सेकंड से थर्ड में, थर्ड से फोर्थ में, फोर्थ से फिफ्थ में, फिफ्थ से सिक्स में, इलेवन से ट्वेल्व में, बीए से एमए में और एमए से पीएचडी में कभी जाए ही ना। टाइम बाउंड तो करना पड़ेगा। और आप लोग सोचिए, क्या आज तक आपने अपने किसी लक्ष्य को कभी टाइम से बांधा? क्या कहीं बैनर पोस्टर लगाया जो बार बार आपको याद दिलाए? पूरा हो जाएगा। खुले सांड की तरह हम चल रहे हैं, खेल रहे हैं, जंगली घोड़े हैं हम, कोई बाउंड नहीं है। और दोस्तों जब तक बाउंड नहीं होता तब तक फाउंड नहीं होता। जब आप रेलगाड़ी में रिजर्व कराते हैं कोई सीट, जब आप एरोप्लेन में रिजर्व कराते हैं, बाउंड हो जाता है कि विंडो सीट मिलेगी तो विंडो ही मिलेगी, ऊपर वाली मिलेगी तो ऊपर वाली ही मिलेगी, नीचे वाली मिलेगी तो नीचे वाली मिलेगी, तभी आपको फाउंड प्राप्त होता है। जनरल डिब्बे में जाइए, आप बाउंड नहीं है, आप कहीं भी बैठ सकते हैं, लेकिन फाउंड भी आप नहीं कर पाएँगे क्योंकि आप बाउंड नहीं हैं। जब किसी एक के साथ आप घर बसा लेते हैं तब आप बाउंड हो जाते हैं। जीना मरना सब कुछ इसी के साथ करना है, तब आपका घर बसता है, तब आप बाप बनते हैं। आप बाउंड हुए, बिना बाउंड हुए जो बाप बनता है लोग उसे नाजायज कहते हैं, जायज नहीं कहते। मेहनत तो वही हुई, दर्द तो वही झेला है, लेकिन वो नाजायज है, जायज नहीं है। लेकिन जायज कब कहलाता है? जब वही सारा काम बाउंड होके करता है। आज तक नब्बे परसेंट लोग कहीं बाउंड ही नहीं होना चाहते, ना किसी कंपनी में, ना किसी जगह। वो कहते हैं हम आजाद हैं, इसीलिए आप बर्बाद हैं। बाउंड होना शुरू कीजिए और अपने लक्ष्य को बाउंड कीजिए, तब आपकी तीसरी शक्ति बाहर आएगी। जैसे कबड्डी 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 कबड्डी, जब हम बाउंड होते हैं, इसी सांस में हमें लाइन छूनी है, तब अंदर का विकास होता है।
अगर ये कितनी भी सांस लेते रहो, बस तुम लाइन तुम्हें छूना है, विकास कहाँ होगा? फिर वो प्रयास कहाँ होगा? फिर वो अभ्यास कहाँ होगा अगर बाउंड नहीं होगा? दोस्तों, पहली चीज़, अपने लक्ष्य को, अपने टारगेट को टाइम बाउंड कीजिए। तब ही आपका लक्ष्य प्राप्त होगा, वरना आपका लक्ष्य कभी प्राप्त नहीं होगा। ज़िंदगी खत्म हो जाएगी, नब्बे परसेंट लोगों की ज़िंदगी खत्म हो गई है, मेहमान बन के आए हैं और बिना महान बन के चले गए। लेकिन दस परसेंट लोग मेहमान बन के आए और महान बन के गए, क्योंकि उन्होंने अपने लक्ष्य को टाइम बाउंड किया। ए से एम, अपने लक्ष्य को अपना उद्देश्य बना लीजिए, जीवन का उद्देश्य, और उसी के नाम पूरी ज़िंदगी कर दीजिए। ज़िंदगी एक है, ज़िंदगी अनेक नहीं है। एक ज़िंदगी में एक लक्ष्य पूरा हो सकता है। आप एक क्षेत्र के महारथी बन सकते हैं, आप एक क्षेत्र के विशेषज्ञ बन सकते हैं, आप एक पार्टी के प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री बन सकते हैं। आप हर पार्टी के मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। आप एक कंपनी के डायमंड बन सकते हैं, आप एक कंपनी के सुपरस्टार बन सकते हैं, आप हर कंपनी के डायमंड नहीं बन सकते। और मतभेद, रूठना मनाना, लड़ाई झगड़ा, लोगों का आना जाना, ये सब तो प्रोसेस है, ये सब प्रोसेस है। आज देखिए राजस्थान में क्या हो रहा है, लेकिन इसकी वजह से राहुल गांधी कांग्रेस नहीं छोड़ेंगे कि बड़ा लोचा है कांग्रेस में, अब भाजपा में शामिल हो जाओ, बड़ी अच्छी सरकार मोदी जी चला रहे हैं, हम भी कोई कैबिनेट तो बनी जाएँगे। नहीं, एम इसी पार्टी को, इसी कंपनी को, इसी इंडस्ट्री को, इसी क्षेत्र को, इसी प्रोडक्ट को पर अपनी पूरी ज़िंदगी लगाना है। जब एम बन जाता है तभी ज़िंदगी का गेम हम सही से खेल पाते हैं, और तभी हमारा नेम उन 10 परसेंट लोगों के साथ लिखा जाता है जो नौ महीने में पैदा हुए, जो आज दुनिया में नहीं है, लेकिन जब तक दुनिया रहेगी उनका नाम रहेगा, उनका नेम रहेगा, लोग उनके नाम से जानेंगे। और उनका नाम का एक अक्षर आप गूगल पे डाल दो, दूसरा अक्षर अपने आप आ जाएगा। ऐसा नेम उनका इसलिए बना क्योंकि उन्होंने अपने जीवन को एक एम बनाया, एक क्षेत्र को अपना एम बनाया और उसको गेम के रूप में खेला। चाणक्य जी जैसे देश को अखंड बनाने के लिए सब कुछ किया। सरदार पटेल जी, भगवान श्री कृष्ण जी सारथी बन गए भगवान होते हुए, और ये तीनों लोग भारत को अखंड बनाने के लिए हर हद पार कर गए, और इसलिए आज इनका नाम चिंता है।
एम। और इसके बाद तीसरा अक्षर आर से रन, भागना, जागना, त्यागना। दोस्तों, हवाई जहाज़ भी बिना भागे उड़ नहीं सकता। स्टार्ट होकर खड़ा हो जाए, वही हूँ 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 हूँ, बस वो हूँ हूँ ही करेगा फिर, कहीं उड़ेगा नहीं, भागना पड़ता है। आप इन तीन अक्षरों में जो मैंने लिखा है, आप अपने आप सोचिए, क्या आज तक आपने अपना कोई लक्ष्य टाइम बाउंड किया? क्या उस लक्ष्य को आज तक आपने अपना एम बनाया? क्या आप उसके लिए दिन रात भाग रहे हैं? उसको पूरा करने के लिए आप जाग रहे हैं? आप अपने बहुत सारी चीज़ों को त्याग रहे हैं, पैसा त्याग रहे हैं, बैंक का पैसा निकाल निकाल के लगा दे रहे हैं, एनर्जी त्याग रहे हैं, दीपावली त्याग रहे हैं, होली त्याग रहे हैं, बीबी का प्यार त्याग रहे हैं, बच्चों का प्यार त्याग रहे हैं। आप क्या त्याग रहे हैं अपने एम को, अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए? क्या ऐसी कीमत चुका रहे हैं जिसकी वजह से? और ये सब आप कब चुकाएँगे? जब छह महीने में करोड़पति बनना है, तब आप बोलोगे इस बार अपने परिवार को, भैया इस बार की दिवाली नहीं मनाना, छह महीने में करोड़पति बन जाऊँगा, हर दिन तुम्हारी दिवाली कर दूँगा, मुझे पंजाब जाने दो। ये तब बोलोगे जब टाइम बाउंड होगा, जब एम होगा करोड़पति बनना। और वरना अगर ये होगा बन गए तो ठीक, नहीं बन गए तो ठीक, फिर आप कुछ नहीं बनोगे। सचिन की कहानी याद है ना? 16 साल की उम्र में क्रिकेट मैदान में गए और पहली गेंद लगी और खून से भीग गए, पूरा स्टेडियम खड़ा, सारे खिलाड़ी एकत्रित, हर कोई कह रहा है बच्चा ज़िंदगी में अब क्रिकेट के मैदान की तरफ़ देखेगा भी नहीं, आएगा भी नहीं, रिटायर्ड हर्ड। दुनिया एक बात कह रही थी, लेकिन वही बच्चा खड़ा हुआ और उसने कहा मैं खेलेगा, मैं खेलेगा, खून बह रहा है, अगली गेंद सर फोड़ेगी या दांत तोड़ेगी पता नहीं है, लेकिन अंदर का जुनून आ रहा है, मैं खेलेगा। और भारत की सबसे ज़्यादा बुराई करने वाले मियाँ दाद ने उस समय बोला था, ये बच्चा एक दिन इतिहास रचेगा। और वो बच्चा आज क्रिकेट में महान नहीं है, वो बच्चा आज क्रिकेट का भगवान है, क्योंकि उसके लिए उसने रन किया, क्रिकेट को अपना एम बना लिया, कभी मैच फिक्सिंग नहीं की, पवित्र तरीके से क्रिकेट को खेला, अपवित्र तरीके से नहीं। हम नहाते हैं, हमारा तन ही तो पवित्र होता है। हम अपवित्र तरीके से पूजा करने नहीं बैठते कि भगवान आशीर्वाद देने की तरफ़ जगह बर्बाद कर देंगे। अगर अपवित्र तरीके से कोई काम आप करोगे तो भगवान आपको कहाँ से आबाद करेगा?
आपकी सोच पवित्र होना चाहिए, आपका मन पवित्र होना चाहिए, आपका तन पवित्र होना चाहिए, तभी उस क्षेत्र में आप सर्वोत्तम मुकाम पे जाओगे, तभी भगवान उस क्षेत्र का भगवान आपको बनाएगा। रन किया, एम बनाया, और आज मुझे बताइए सचिन का लक्ष्य प्राप्त हुआ या नहीं? सचिन का target Get हुआ या नहीं? सौ शतक उन्होंने बनाया या नहीं? और आज वो जी से ग्रेड बन गए या नहीं? लेकिन इस ग्रेड बनने के लिए उन्होंने क्या किया? उनको पता था 40 साल से ज्यादा मैं क्रिकेट नहीं खेल पाऊंगा, टाइम बाउंड है, मैं 45 साल तक क्रिकेट नहीं खेल सकता, 50 तक नहीं खेल सकता। इसलिए क्रिकेट को एम बनाया और उसके लिए पिताजी उनके खत्म हुए, एक दिन के लिए मुंबई आए और दूसरे दिन फिर वापस। एम, ये नहीं बोला अभी तेरहवीं करके पिताजी के जाऊंगा, जिंदगी का एम। आज वो बड़े हैं क्योंकि उनके फैसले खड़े हैं। उनके फैसले अगर कड़े ना होते तो आज वो इतने बड़े ना होते। दोस्तों, आज वो ग्रेट है, आज उनके पास एक एंजॉयफुल लाइफ है, आज वो अपने परिवार के साथ एक अच्छी जिंदगी जी रहे हैं और आज वो एक विचार बन चुके हैं, आज वो ठाड़ बन चुके हैं। आप लोग भी बन सकते हैं। आप जितने लोग आज की ये मीटिंग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, समझ रहे हैं, आप सब लोग एक दिन नेटवर्क मार्केटिंग और जेएमवीडी का एक विचार बन सकते हैं। आप सब एक थॉट बन सकते हैं। नेटवर्क मार्केटिंग का भी हर बंदा और बिना नेटवर्क मार्केटिंग का भी हर बंदा जो करोड़पति बनना चाहे वो आपकी जीवनी देखेगा, वो आपकी जीवनी पढ़ेगा, वो आपके जैसा करना चाहेगा। लेकिन ऐसा तब होगा, ये लक्ष्य तब प्राप्त होगा जब आज ही आप अपने जीवन का लक्ष्य बनाएंगे। क्या है मुकेश अंबानी का सक्सेस मंत्र? पहली लाइन पढ़िए। मुकेश अंबानी का मानना है कि जब आपने लक्ष्य तय कर लिया तो इसे पाने से पहले आराम नहीं करना चाहिए। सोते जागते अपने target की धुन आपके दिमाग में होनी चाहिए, तभी आप नंबर वन बन सकेंगे। ये वो इंसान है जो रिलायंस कम्युनिकेशन हार गए थे, लेकिन आज जियो कम्युनिकेशन खड़ा कर दिया। ये वो इंसान है जिनको अपने पिता की प्रॉपर्टी आधी मिली थी, लेकिन आज पिता की प्रॉपर्टी को दुगना कर दिया, जबकि इनके भाई ने जीरो कर दिया। इन्होंने भी पहला शब्द लिखा है लक्ष्य। बड़े सपने ही बड़ी सफलता दिलाते हैं। उनका मंत्र है ऊंचे ख्वाब देखो और इनके पूरे होने तक चैन से मत बैठो। जब तक करोड़पति नहीं बन जाना दिवाली नहीं मनाऊंगा, खा लीजिए कसम। जब तक करोड़पति नहीं बन जाऊंगा नया साल नहीं मनाऊंगा, होली नहीं मनाऊंगा, चैन से नहीं बैठूंगा।
तब आप कुछ बड़े बनेंगे। मुकेश खतरे उठाने में पीछे नहीं रहते। उनका मानना है कि इनसे मिला अनुभव ही आपको लीडर बनाता है। इंसान को अपने शौक भी पूरे करने चाहिए, ये आपको कॉन्फिडेंस देते हैं, अपने सपनों को आप पूरा कर सकते हैं, साथ ही आगे बढ़ने का मौका। और एक अच्छी टीम के बिना आप कुछ नहीं कर सकते। एक अच्छी टीम बनाना आपका सबसे पहला लक्ष्य होना चाहिए। और इस दीपावली में आप अपने दीपावली मना के अपनी टीम को दिखा रहे हो, कैसी लीडर पैदा करोगे अपनी टीम में? फिर तो आप अपनी टीम में दीपावली मनाने वाले लीडर पैदा कर रहे हो, होली मनाने वाले लीडर पैदा कर रहे हो, नया साल मनाने वाले लीडर पैदा कर रहे हो, फिर कौन सा लीडर आपको करोड़पति बनाने के लिए किसी दीपावली को अपने घर से बाहर रहेगा? फिर कौन सा लीडर आपको करोड़पति बनाने के लिए किसी होली को, किसी ईद को, किसी बकरीद को अपने घर से बाहर रहेगा और जिसकी मेहनत की वजह से आप करोड़पति और अरबपति बनेंगे? जब आपने करके दिखाया ही नहीं, आपने एक ऐसी टीम बनाई ही नहीं। आपने चालाकों वाली टीम बनाई है, आपने चालक वाली टीम नहीं बनाई है, आपने बालक वाली टीम बनाई है। आप भी चालाक थे, आपकी टीम भी चालाक है, इसलिए आपकी टीम भी लाख है और आप भी लाख है। चालक बनना है दोस्तों। Mega star Amitabh Bachchan shooting पर जल्द लौटेंगे। अठहत्तर वर्षीय वर्षीय अमिताभ ने ब्लॉग के ज़रिए सेट पर लौटने का संदेश दिया है। ये मैं आपको तब का दिखा रहा हूँ जब आपने सुना होगा कि अमिताभ बच्चन को कोरोना हो गया है। कोरोना से बाहर आते इस बात से डर के घर में नहीं बैठे कि एक बार कोरोना ठीक हो गया, अब नहीं जाऊँगा, फिर हो गया तो मरी जाऊँगा, अठहत्तर साल का हो गया, अब पैसे के लिए इतनी मेहनत क्यों? अठहत्तर साल की उम्र में बंदा कह रहा है कि हम जल्दी ही काम पर लौटेंगे। और यहाँ पैंसठ, साठ, पचपन, साठ साल के लोग क्या कहते हैं? सर, अब तो उम्र हो गई है ना, अब तो उम्र भी दिखती है, उसकी भी थकान है। अब आप सब जवान हैं सर, अभी आप तीस पैंतीस साल के हैं, आपकी बात, आपकी तुलना हमसे कहाँ सर? इसीलिए तुम्हारा नहीं है कोई असर। और मुझे सर इसलिए कह रहे हो क्योंकि तुम्हारा सर ये आज तक समझ ही नहीं पाया कि सर बनने के लिए करना क्या चाहिए। अठहत्तर साल का इंसान मौत से नहीं डर रहा है, काम पर लौट रहा है, ज़िंदगी का लक्ष्य है, सांस भले टूट जाए, हौसला नहीं टूटेगा। काम करते हुए ज़िंदगी से जाएँगे, आराम करते हुए नहीं जाएँगे। बॉलीवुड अभिनेत्री आलिया अपनी शादी के पाँच दिन बाद काम पर लौट आई। और लोग यहाँ पाँच पाँच महीने हनीमून, अरे सर अभी नई नई शादी हुई है सर, अभी क्या बात कर रहे हैं, किस मीटिंग में आप बुला रहे हैं सर, बीवी बच्चों के लिए तो करना है, खुशियों के लिए तो करना है सर, वही नहीं पाएँगे, बुढ़ा जाएँगे, फिर क्या करेंगे सर, जेएमबीडी फिर कर लेंगे सर, बहुत सेमिनार आते जाते रहते हैं, अभी रुक जाइए सर, बहुत मोटिवेट मत किया कीजिए सर, आप तो हर शब्द पे मोटिवेट करने लग जाते हैं, हर जगह मोटिवेशन अच्छा नहीं लगता सर, ऐसी बातें लोग बोलते हैं।
ये वो दस परसेंट लोग हैं, कोई अठहत्तर साल का है, कोई तीस साल का है, कोई बीमार होके काम पर लौट रहा है, कोई शादी करके काम पर लौट रहा है। इसलिए इन लोगों की गिनती दस परसेंट लोगों में होती है। आलिया भट्ट, महेश भट्ट की बेटी, क्या पैसे की कमी है? कपूर खानदान की बहू, क्या पैसे की कमी है? क्या पैसे के लिए काम पर लौटी है? ज़िंदगी का लक्ष्य है, इसलिए काम पर लौटी है। ज़िंदगी का गोल है, इसलिए इन लोगों का जीवन अनमोल है। ये पिक्चर आप बड़े ध्यान से देखिए। पहली पिक्चर बाएँ तरफ़ राजनाथ जी और नीतीश कुमार बैठे हैं, मोदी जी खड़े हैं। दूसरी पिक्चर दाएँ तरफ़ मोदी जी की हाथ पकड़ के नीतीश कुमार झुक रहे हैं। उसके नीचे अटल बिहारी जी और रूस के राष्ट्रपति पुतिन बैठे हैं और मोदी खड़े हैं। लेकिन दूसरी साइड आप देखिए, पुतिन के बगल मोदी आगे चल रहे हैं टाइगर के रूप में। तीसरी पिक्चर, गडकरी जी, जेटली जी, आडवाणी जी, सुषमा स्वराज बैठी हैं और मोदी खड़े हैं। लेकिन दाई तरफ़ जेटली खड़े हैं, राजनाथ खड़े हैं और सुषमा स्वराज प्रधानमंत्री बनने का फूलों का गुलदस्ता दे रही है। एक इंसान, लेकिन जब कार्य करता था, तब इस इंसान ने वो काम किया, उस लक्ष्य के साथ काम किया, उस समर्पण के साथ काम किया, पार्टी को ऊपर लाने के लिए काम किया, अपने को कभी मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री बनाने के लिए काम नहीं किया, पार्टी के लिए काम किया, इसलिए पार्टी ने बना दिया। कुछ लोग अपने लिए काम करते हैं, वो पूरा नहीं होगा तो नई पार्टी बना लेंगे, नई कंपनी बना लेंगे। छोटी छोटी चीज़ों पे अकड़ जाते हैं, अपना झूठा गुस्सा दिखाते हैं। वो कहते हैं, हम दूर हो जाएँगे तो हम आपको खत्म कर देंगे। दोस्तों, याद रखना, संगठन है तो आप हैं, आप हैं तो संगठन है, ये कभी मत मानिएगा। संगठन को आगे बढ़ाने में लगा दीजिएगा। जिन लीडरों ने कंपनियाँ छोड़ी है सोचकर कि हमारे छोड़ने से कंपनी खत्म हो जाएगी, इतिहास गवाह है नेटवर्क मार्केटिंग की, आज तक कोई भी एक कंपनी ऐसी नहीं है जो किसी लीडर के छोड़ने की वजह से खत्म हुई हो। लेकिन कई ऐसे लीडर हैं जिन्होंने अपनी कंपनियाँ बनाई लेकिन वो खत्म हो गई। याद रखिएगा, एक कंपनी को ऊपर ले जाने के लिए ज़िंदगी झोंक दो और सीखो, समझो।
तब आप एक दिन सुपरस्टार बनेंगे और दुनिया के बड़े बड़े लीडरों ने यही किया है। एक्ट्रेस बनने के लिए कियारा आडवाणी ने बदली अपनी ये आदत। ये आदत किसके लिए बदल रहे हैं? लक्ष्य है कि मुझे एक अच्छी अभिनेत्री बनना है। अगर ये लक्ष्य ही नहीं होता, लोग अपनी आदत नहीं बदल पाते सुबह जल्दी उठने की, घर से जल्दी निकलने की। बोलते हैं, सर, आदत है, सर, बदलती नहीं। तभी तो आपके जीवन में कुछ नहीं बदल रहा, ना बेड की चद्दर बदल रही है, ना खिड़की के पर्दे बदल रहे हैं, ना पंखा बदल रहा है, कुछ इसलिए नहीं बदल रहा है मेरे भाई क्योंकि आप नहीं बदल रहे। लेकिन ये दस परसेंट लोग जो हैं, ये जीवन में लक्ष्य बनाते हैं और उसके लिए अपना सब कुछ बदल डालते हैं और इसीलिए इनके जीवन में सब कुछ बदल जाता है। एक हाथ में रैकेट और एक हाथ में बेटे को लेकर कोर्ट में उतरी सानिया मिर्ज़ा, तस्वीर वायरल। आप देखिए, प्रैक्टिस के लिए क्या ये अपने बच्चे के साथ उसका बचपना घर में उसको खिलाते हुए नहीं बिता सकती? इसलिए आज दस परसेंट लोगों में नाम है। प्रूफ के साथ इसलिए बात कर रहा हूँ ताकि ये ना लगे कि Om sir बस आकर पता नहीं कहाँ से मोटिवेट कर देते हैं, बोलना आ गया है तो पता नहीं क्या क्या बोल के मोटिवेट कर देते हैं। प्रमाण देखिए, इनके जैसा बनना चाहते हैं ना आप, क्या इनके जैसा आप कर रहे हैं? क्या इनके जैसा आप करने को तैयार हैं? इनके जैसा आज तक नहीं किया, कोई बात नहीं, अब तो करने लग जाओ मेरे भाई बहनों, अब तो करने लग जाओ, अब तो लक्ष्य बना लो, अब तो त्याग पर आ जाओ। फिर देखिए आप भी दस परसेंट लोगों में शामिल होंगे या नहीं। कॉमेडियन भारती सिंह ने अपनी प्रेगनेंसी में पूरे समय काम किया और साबित कर दिया कि महिला अगर ठान ले तो उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। डिलीवरी के एक दिन पहले तक शो की शूटिंग के लिए वो शूटिंग पर मौजूद रही और वही अब महज बारह दिन का बच्चा घर पर छोड़कर भारती शुक्रवार को काम पर लौट आई। बारह दिन का बच्चा, हमारे गाँव में तो बारह दिन में सौरी पूरी होती है। बारह दिन का बच्चा छोड़कर काम पर लौट आना और प्रेगनेंसी के अंतिम दिन तक काम करना, ये दस परसेंट लोगों में आदमी को शामिल करता है। यहाँ कितने लोगों को बच्चा होता है, तीन साल तक कुछ करेंगे ही नहीं। बच्चा होने के तीन महीने पहले और बच्चा होने के तीन साल तक कोई काम नहीं, कोई मीटिंग नहीं। और वही बच्चा बचपन में मम्मी कहता है, बड़ा होके निकम्मी कहता है। तूने मुझे जन्म तो दिया, लेकिन जन्म देने का फ़ायदा क्या? मेरा कोई सपना तो आज तक पूरा ही नहीं हुआ। लेकिन ऐसे बच्चे फक्र करते हैं। शूटिंग की वजह से नए साल की पार्टी नहीं करेंगे पंकज त्रिपाठी। अभी तीन साल आराम के मूड में नहीं है विराट कोहली।
पंकज त्रिपाठी ने माता पिता के साथ मनाई प्री दिवाली, एक दिन पहले वापस शूटिंग पर लौटे। इन सबको आपने फ़िल्मों में देखा होगा। देखिए, समझिए, दस परसेंट लोगों में जाना है तो दस परसेंट त्याग करना होगा। दम है तो पास कर वरना बर्दाश्त कर, या तो अपने को खास कर, इतिहास कर, या बची हुई ज़िंदगी भी बकवास कर। दिमाग में सफलता की तस्वीर बनने दें, इसी का नाम लक्ष्य है। सोलह हज़ार का कर्जा था कभी धोनी के ऊपर, आज एक हज़ार करोड़ के मालिक है, क्योंकि अपने लक्ष्य के लिए सब कुछ हद पार कर दी, सरकारी नौकरी तक छोड़ दी। भीगते हुए स्टेडियम और जिम जाता था जिससे अभ्यास नहीं छूटे कुलदीप बिश्नोई। तब आज भारतीय क्रिकेट टीम का हिस्सा है। बीमार अक्षय कुमार ने शूटिंग शेड्यूल से पहले काम किया पूरा। ठीक होने का इंतज़ार नहीं किया। अमिताभ बच्चन 2716 केबीसी प्रोग्राम 9 से 9 रात में 12 बजे बैठ के बना रहे हैं। मिड नाइट आप देखिए लिखा हुआ है अपने फेसबुक पर इन्होंने डाला था, बिना मेहनत के सफलता नहीं मिलती। जो प्रोग्राम आप 9 बजे देखते हो, वो प्रोग्राम रात में 12 बजे बना रहे होते हैं। जब आप अपने घर में सो रहे होते हो, तब ये प्रोग्राम बना रहे होते हैं। इसीलिए जब आप प्रोग्राम देख रहे होते हो, तब ये कमा रहे होते हैं। विश्व रिकॉर्ड, शकीबुल का तिहरा शतक। लेकिन इसके लिए माँ ने गहने गिरवी रखकर खरीदे थे बैट। क्या आज आप गहने गिरवी रखकर JMVD store, magic corner, depot, कहीं आने जाने का, मीटिंग का खर्चा कुछ ऐसा कर रहे हो? मोदी केयर में एक बहुत अच्छे लीडर हैं, अल्पेश गज्जर। सुनना उनकी वीडियो जो कहते हैं, मैंने एक एक ट्रेनिंग लेने के लिए अपनी अंगूठी गिरवी रख दी है। आज अल्पेश गज्जर सब बनना चाहता है, बस गिरवी रखना कोई नहीं चाहता। दोस्तों, करना पड़ेगा। माँ ने गहने गिरवी रखकर खरीदे थे बैट। शकीबुल के सपनों में रंग भरने में उनकी माँ आजमा खातून ने गरीबी को कभी भी बैट के लिए पर्याप्त पैसे नहीं थे तो उनकी माँ ने अपने गहनों गिरवी रखकर तीन बैट खरीदे थे। सकबल की माँ ने बताया कि परिवार में इसकी जानकारी किसी को भी नहीं थी। बैट देते हुए उन्होंने सकबुल से कहा था, जा बेटा, तीन बैट दे रही हूँ और तीन शतक लगा कर आना, और उसने इस बात को सच कर दिखाया। ये नहीं बेटे को कहा कि बेटा तेरे अब्बू जान लेंगे तो मुझे घर से निकाल देंगे, तलाक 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 बोल देंगे। कीमत चुकाई, बेटे ने पूरा करके दिखाया। आपको दोस्तों, अब वो बात आती है कि आपको पहाड़ पर चढ़ने के लिए क्या चाहिए। दोस्तों, आपको पहाड़ पे चढ़ने के लिए पहाड़ चाहिए। इसी प्रकार से आपको लक्ष्य पूरा करने के लिए लक्ष्य चाहिए। ऐसा लक्ष्य जो आप में साहस पैदा करे, ऐसा लक्ष्य जो आपको संकल्पित कर दे, जो आपको कभी मार्ग से भटकने न दे। आप लक्ष्य के पीछे भागिए, लक्ष्मी आपके पीछे अपने आप भागेगी।
लक्ष्य प्राप्ति की आदत बना लीजिए कि अपने लक्ष्य को, लक्ष्य मतलब क्लोजिंग, छोटा सा लक्ष्य क्लोजिंग, इस महीने मुझे इतनी पॉइंट बनाना है, इतना अवेयरनेस करना है, उसके लिए अपना जी तोड़ मेहनत कीजिए। हर महीने अपने लक्ष्य पूरा करने की आदत डालिए, देखिए बारह महीने में आपकी ज़िंदगी कैसी हो जाती है। लक्ष्य को पाने के लिए हर हद पार कर दीजिए, हर हद। लक्ष्य मतलब प्यार, जैसे आप अपने प्यार को पाने के लिए हर हद पार कर देते हो। अंडर बियर तक लोग उतार देते हैं दो पल की खुशी के लिए। सांप पकड़ के लोग कूद जाते हैं, नदी पार कर जाते हैं। बारह बजे अगर प्रेमिका का फ़ोन आ जाए, कहते नहीं नहीं मैं तो जाग ही रहा हूँ, अभी कहाँ सोने का समय, अरे करो ना बात। लेकिन बारह बजे किसी को मीटिंग देने का बात है, इस डर से बाहर नहीं निकलते, कोई नो बोल के मेरा अंडरवियर ना उतार दे। इसलिए नए लोगों से मिलने नहीं जाते, कहीं वो नो ना बोल दे मेरी अंडरवियर ना उतर जाए। मेरे भाई जितने लोग नेटवर्किंग में काम, कामयाब हुए हैं, सब दस दस अंडरवियर पहन के निकलते थे। कितनी अंडरवियर कोई निकालेगा? और अगर अंडरवियर निकालने से हम कामयाब होते हैं तो मैं आपको कुछ दिन बाद और दिखाऊँगा कितने लोग फ़िल्मों में न्यूड हो जाते हैं कि वो हिट हो जाए। हद पार करते हैं। प्रोफेशनल बनना पड़ेगा। प्यार प्राप्ति का आनंद दो पल होता है, लेकिन लक्ष्य प्राप्ति का आनंद जीवन भर होता है। आज तक प्यार पाने के लिए बहुत कुछ किया है, एक बार लक्ष्य प्राप्त करने के लिए बहुत कुछ कीजिए, फिर आप ये नहीं बोलेंगे मज़ा आ गया, फिर आप बोलेंगे मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। आज तक कोई लक्ष्य पूरा नहीं हुआ इसलिए मज़ा आ गया, या छोटे मोटे लक्ष्य पूरे हुए इसलिए मज़ा आ गया। दोस्तों आइए एक लक्ष्य बनाते हैं जेएमवीडी को दुनिया की नंबर वन कंपनी बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं छह छह महीने में लोगों को करोड़पति बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं दुनिया के सबसे ज़्यादा सबसे जल्दी करोड़पति बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं पूरी ज़िंदगी नेटवर्क मार्केटिंग में बिताने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं पूरी ज़िंदगी जेएमवीडी में बिताने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं एक अच्छा इंसान बनने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं अपनी कथनी करनी एक करने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं अपने परिवार वालों को अपने ऊपर फक्र कराने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं इस दुनिया में कुछ करके दिखाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं कि मेहमान बन के आए हैं लेकिन महान बन के जाएँगे। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं इस ज़िंदगी को शख्स से शख्सियत बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं हज़ारों लाखों करोड़ों घर के चूल्हे अच्छे जलाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं हर दिन अपनी दिवाली बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं हर दिन अपनी होली बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं हर साल अपना, हर दिन अपना नया साल बनाने का। आइए एक लक्ष्य बनाते हैं अपने पत्नी को, अपने बच्चों को, अपने माँ बाप को अपने ऊपर फक्र कराने का। ऐसा आइए एक लक्ष्य बनाते हैं और उस लक्ष्य के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी आइए झोंक दे और फिर देखिए कैसा मज़ा आएगा। इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों, मैं आज की ये मीटिंग यहीं पर समाप्त करूँगा और आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद जो अभी तक आप लोग सुन रहे हैं, समझ रहे हैं और मुझे पता है एक किलो दूध में ढाई सौ ग्राम खोया होता है। जितने आप बचे हैं, आप सब इतिहास बनाने वाले हैं, आप सब अपने को खास बनाने वाले हैं और मुझे पता है और उसी लिए दोस्तों मैं भी आप सबके लिए दिन रात एक करने वाला हूँ। दद्दा जी भी आप सबके लिए दिन रात एक करने वाले हैं। रमेश दद्दा जी, पंकज दद्दा जी, सब लोग हर टीम के लिए दिन रात एक कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबसे विदा लूँगा। फिर एक नई मीटिंग, एक जुनून, एक नए जोश के साथ आपके दिल को खोलने के लिए, आपके दिमाग को खोलने के लिए, आपको नंबर वन बनाने के लिए एक नई तैयारी के साथ आपके बीच फिर आऊँगा फ़ील्ड वर्क करते हुए अगले बुधवार। तब तक के लिए आप सभी लोगों को जय माता दी। याद रखना 25 अक्टूबर खास है और मौका आप सबके पास है और अगर रचना इतिहास है तो करना पंजाब आने का 100 परसेंट प्रयास है। इन्हीं शब्दों के साथ जय जेएमवीडी।